बायपसी यानि किसी भी घाव से एक छोटा सा टुकड़ा निकाल करके उसकी जाँच के लिए बेज़ना अक्सर पेशन को लगता है कि बायपसी से मुखे अंदर कैंसर बन जाता है या कैंसर तेजी से फैल ने लगता है ऐसा बिल्कुल भी नहीं है, बायपसी होने से cancer की growth थोड़ी तेज हो सकती है लेकिन इसमें सिर्फ 19-20 का फ़रकाता है और बायपसी होने से कभी भी किसी भी चाले या किसी भी गांट के अंदर cancer बायपसी होने से नहीं बनता है अगर किसी गांट में पहले से कैंसर है तो ही कैंसर उसमें होगा लेकिन अगर किसी छाले में कैंसर नहीं है तो उसमें चीरा लगने से या बैपसी होने से कोई कैंसर नहीं बन जाएगा ऐसा बिल्कुल भी मुम्किन नहीं है चुकि कैंसर का इलाज संगो नहीं है बिना बैपसी के जब तक डॉक्टर के पास बैपसी की रिपोर्ट नहीं होगी जिसमें की कैंसर आ चुका हो तब तक कैंसर का आगे इलाज नहीं किया जा सकता ना उसकी सजरिय हो सकती है ना उसमें दवाई यानी कीमो थेरपी की जा सकती है तो ऐसे में कभी भी डॉक्टर को अगर डाूट है किसी कैंसर जीसी बीमारी का तो बैपसी करना जरूरी होता है और अगर कोई पेशियन्ट बैपसी के लिए अड़्वाइस किया गया है तो प् कैंसर का बेतरी निलाज उसके शुरुवाती स्टेज में संभव होता है तो ऐसे मिला परभाही बिल्कुल ना करें तो आज के लिए इतना ही मिलते है नेक्ट वीडियो में एक और टॉपिक के साथ थैंक्यो